तो ये ज़मीन से जुड़े होते हैं। और अब ये ज़मीन से जुड़े होने के लिए यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर होते हैं। अब क्या है इसके लिए म-, अब ज़मीन से जुड़ने का मतलब मैं आपको एक चीज़ अभी क्लियर करूँगी, अभी एक स्ट्रक्चर आपको दूंगी। तो इसमें क्या है ना कि हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है ज़मीन से इनको जोड़े रखने के लिए। ये ऐसे नहीं जुड़े होते हैं, इनको ज़बरदस्ती हेयर लाइक स्ट्रक्चर लेके जोड़ी रहती है, यानी वो क्या होता है, राइजोइड्स कहलाता है। हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है जो राइजोइड्स कहलाती है। आप समझ में आया? ये ज़मीन से तो जुड़े होते हैं लेकिन इनको ज़बरदस्ती जोड़ा जाता है। अभी मैं बताती हूँ कैसे। फिर क्या है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है और, अ, मैं पहले एक बार उस स्ट्रक्चर को ड्रॉ करके आपको बता देती हूँ, उसके बाद आगे चलते हैं। तो hair like structure like this, एक सेकेंड, अ, आपको हेयर लाइक स्ट्रक्चर मैं बता रही हूँ। जैसे कि आप सोचो कि ये, ये इस, ये सॉयल है, मतलब ज़मीन की परत है, और ये मतलब ज़्यादा ऊपर भी नहीं, और ये ऐसे हैं, और इसके बाद इनमें मान लो ये कुछ ऐसे इस लाइक का स्ट्रक्चर है, और ये, ये जो है ज़मीन से जोड़ने का मतलब ये हुआ, ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, पतली पतली बहुत सी होती हैं जो इनको, उम, खींच के रखी रहती हैं, ज़मीन से जोड़े रखती हैं। तो ये, ये जो स्ट्रक्चर है ना, यही स्ट्रक्चर राइजोइड्स कहलाती है। क्या है? राइजोइड्स, ठीक है, ये राइजोइड्स हुई। तो अब ये यहाँ तक तो क्लियर हो गई कहानी कि अब ये अभी तक हमें लग रहा था ये ज़मीन से जुड़े हुए क्या है, मतलब हम, हम तो ये सोच रहे थे कि ज़मीन से जुड़े यानी ये लोग अच्छे होंगे, बट, अ, इन्हें ज़बरदस्ती ज़मीन से जोड़ा जाता है। अब क्या हुआ, अच्छा ज़मीन से तो जुड़े होते हैं, ठीक है, इसको भी मान लेते हैं। रूट, लीफ, स्टेम, अब मैंने अभी बताया ये थैलस, मतलब इनकी जो इनमें क्या एक डिफ्रेंशिएट करते हैं तो इसमें थैलस लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब थैलस लाइक मैंने लास्ट क्लास में बताया था, अगर थैलॉयड है यानी एल्गी अगर थैलॉयड है तो उसमें क्या होता है कि रूट, स्टेम एंड लीव्स जो होते हैं वो हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो थैलस लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो उनको हम डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे। तो सेम वे यहाँ पे भी अभी अब, अब ये क्वेश्चन तो आना चाहिए ना कि अभी जस्ट आपने बताया कि ये थैलस, अ, लाइक स्ट्रक्चर इनमें भी है, तो इसका मतलब यही है। तो इसमें क्या है ना, इसमें ऐसा नहीं कह सकते कि इनमें रूट, स्टेम एंड लीव्स नहीं होते हैं। एग्जैक्टली क्या होते हैं, इनमें रूट, स्टेम एंड लीव्स होते हैं, बट मतलब एक एग्जैक्टली फॉर्म, एक true leaves and true stems, true, uh, uh, ये रूट्स नहीं होते हैं, ये चीज़ है। मतलब मीन्स ट्रू लीव्स और ट्रू स्टेम का मतलब ये है कि इनके लाइक बनाते हैं, मतलब ट्रू लीव्स, ट्रू, ये जो मतलब ये सारी चीज़ें एग्जैक्टली अगर हम देखें तो उनमें लीव, स्टेम एंड जो रूट्स हैं वो हमें दिखाई नहीं देंगी। ब्रायोफाइट्स का मतलब ये है उनके लाइक स्ट्रक्चर बनती है, means root like structure, leaves like structure या फिर स्टेम लाइक स्ट्रक्चर ये मिलेगा, एग्जैक्टली हमें नहीं मिलेगा। यानी कि हम इसे एग्जैक्टली नहीं कह सकते कि ये रूट हो गई, ये ये पोर्शन लीव्स हो गया, या फिर आ, आ, ये इसको हम कह दिए कि ये स्टेम हो गया, ये हम नहीं कह सकते। ओके, अब एक चीज़ और है, मतलब मैं ब्रायोफाइट्स को शुरू करने से पहले एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहती हूँ। ये आपके एनसीईआरटी की बुक में इसका स्ट्रक्चर दिया हुआ है। ये ये जो स्ट्रक्चर है ना यहाँ पे, आ, ये मैं थोड़ा सा जूम करके आपको बताती हूँ। ये स्ट्रक्चर इसमें क्या है, हम्म इसमें ये वाला पोर्शन ये कुछ अलग है, ये पोर्शन अलग है जिसको स्पोरोफाइट्स कहते हैं, ये पोर्शन अलग बन रहा है और ये पोर्शन अलग बन रहा है, ठीक है। अभी ये पोर्शन अलग हो रहा है तो कुछ क्लियर, कुछ कुछ पिक्चर क्लियर हो रही है। अभी इसमें आपके एनसीईआरटी की बुक में भी इसे अलग-अलग डिफरेंस, अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके बताया हुआ है। तो इससे ये हो रहा है, ये फ्यूनेरिया है, तो इससे इससे ये क्लियर हो रही है, इस पिक्चर, इससे ये पिक्चर क्लियर हो रही है कि इसमें जो ये स्पोरोफाइट है ना, ये स्पोरोफाइट क्या हो रहा है, स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड है। कैसे डिपेंड है? क्योंकि स्पोरोफाइट क्या है, इसमें गैमेटोफाइट पर डिपेंड कैसे है। अब ये देखो, मैं आपको ये क्लियर कर देती हूँ स्ट्रक्चर, इसका स्ट्रक्चर तो आप, आप, आपने देख लिया, आपके एनसीईआरटी बुक में भी दिया हुआ है। तो इसमें स्पोरोफाइट का मतलब ये है कि जो स्पोरोफाइट्स तभी बनेगा जब गैमेटोफाइट बनेगा, मीन्स गैमेटोफाइट के ऊपर वो डिपेंड है। यानी ब्रायोफाइट्स में क्या होता है, ब्रायोफाइट के प्लांट में प्लांट बॉडी हैप्लॉयड होती हैं, ठीक है, हैप्लॉयड, डिप्लॉयड, ये सब अभी आगे हम कंफर्म करेंगे, पढ़ेंगे। तो इसमें क्या है, पहली चीज़ कि sporophyte always depend on gametophyte, ठीक है, स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पर डिपेंड होता है। अब it means कि आ, जो प्लांट बॉडी है, ब्रायोफाइट्स की जो प्लांट बॉडी होती है वो वो क्या होती है, वो हैप्लॉयड होती है। हैप्लॉयड का मतलब क्या होता है, टू एन, ठीक है। ये मतलब ये गैमीट बनाती हैं और जो गैमीट बनाती हैं वो क्या कहलाती हैं, गैमेटोफाइट कहलाती हैं। यानी कि आपका ये पोर्शन जो है, ये प्लांट का ये पोर्शन गैमीट बनाने वाला हुआ, प्लांट का ये पोर्शन गैमीट हुआ, इसलिए इसे हम गैमीटोफाइट कहें। और ब्रायोफाइट यूकैरियोट्स होते हैं, ये तो, अम, ये तो पता है क्यों, क्योंकि इनके अंदर नहीं, सॉरी, अ, सॉरी, ब्रायो, अ, यूकैरियोट्स तो मतलब ये तो मैंने कल ही बता दिया था। एम्ब्रियोफाइट होते हैं, ठीक है। एम्ब्रियोफाइट ये क्या हो गया, ये कैसा नया टर्म है, यानी कि ब्रायोफाइट को हम एम्ब्रियोफाइट्स भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ब्रायोफाइट में क्या होता है कि इसमें एम्ब्रियो बनता है, इसके अंदर ये मतलब यहाँ से शुरुआत हुई थी, एक तरीके से ये कह सकते हैं यहाँ से शुरुआत हुई थी कि ब्रायोफाइट्स का एम्ब्रियोफाइट्स, मतलब एम्ब्रियोफाइट मतलब पहली बार किसी प्लांट में एम्ब्रियो बना था, तो इसलिए इसको हम एम्ब्रियोफाइट भी कहते हैं।